हर सप्ताह हमारे लिए कुछ नया लेकर आता है। हर आने वाला दिन हमारी तकदीर में कुछ नया लिखता है। तो आइए जानते हैं एक तारीख से लेकर सात तारीख के मध्य हमारे और आपके जीवन में क्या बीतेगा साप्ताहिक राशिफल में। हमारी तकदीर हमारा कितना साथ देगी, हमारे आसपास के लोग हमारा कितना साथ देंगे, हमारे परिवार की स्थिति क्या होगी, सेहत की स्थिति क्या होगी, नौकरी व्यापार कैसा चलेगा, बच्चों की पढ़ाई कैसी चलेगी, सेहत कैसी होगी, ये सब कुछ हम जानेंगे। शुभारंभ करते हैं साप्ताहिक राशिफल का। मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। एक तारीख से सात तारीख के मध्य की हम बात करने वाले हैं। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। होली आने वाली है, होली की भी अग्रिम शुभकामनाएं। राशिफल की शुरुआत करूं उससे पहले हम मात्र थर्टी सेकंड में जानते हैं इस लाजवर्त पत्थर के बारे में। ये लाजवर्त पत्थर उन लोगों को सूट करता है जिनके जीवन में कष्ट है, जिनके पति पत्नी के रिश्ते अच्छे नहीं हैं, जिनके जीवन में शनि की साढ़े साती, ढैया, राहु केतु का प्रभाव है, जिनके जीवन में अनेक प्रकार के कर्जे हैं, घर में सुख शांति नहीं है, शत्रु का बाधा है, नजर दोष है और वो व्यक्ति परेशान है, पैसा कमा रहा है लेकिन जोड़ नहीं पा रहा। और खासकर उन बच्चों के लिए जिनकी बुद्धि कमजोर है, जो पढ़ाई तो करते हैं लेकिन याद नहीं रहता, एग्जाम में फेल हो जाते हैं। आप इसे पहने, आपकी सभी समस्याओं का अंत होगा। एल एट इसका कोड है और इसकी कीमत है अठारह सौ रुपये। ये पंच धातु में मढ़ा हुआ मिलेगा लॉकेट के रूप में। अभी ऑर्डर करें। अब बात करते हैं आपके राशिफल की। Vrishchik Rashi, सप्ताह का आरंभ आपके स्वास्थ्य, खुशी, कार्यकुशलता, आत्मविश्वास, धैर्य के लिए शुभ नहीं है। महत्वपूर्ण कामों को काम करने में बाधाएं आएंगी। मन मुताबिक परिणाम आपको प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। कोई नया काम शुरू करने का समय शुभ नहीं है। सप्ताह के मध्य भाग में भाग्य का सहयोग प्राप्त होने से आपके महत्वपूर्ण काम धीमे धीमे पूरे होंगे और खुशी वापस आएगी। इसके साथ ही साथ आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा। उच्च शिक्षा के प्रति आप कोई निर्णय ले सकते हैं। सप्ताह के अंतिम भाग में कार्य क्षेत्र में अधिक कौशल और विशेषज्ञता का प्रयोग करेंगे, सफलता मिलेगी। आपके वरिष्ठ अधिकारी का सहयोग मिलेगा। व्यापारिक स्थल के माहौल में आप निश्चित रूप से सुधार पाएंगे। नौकरी पेशा व्यक्तियों को अपनी प्रगति के बारे में कोई अच्छी खबर मिल सकती है। मास की जो शुरुआत है, यानी महीने की जो शुरुआत है, वो थोड़ी सी क्या कहते हैं कष्टप्रद है, लेकिन कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। एक दो तीन तारीख को समय ठीक नहीं है। अतिरिक्त धन लाभ के चक्कर में आप नुकसान पहुंचा सकते हैं। लालच बुरी बला है। आपकी राजकीय मुसीबत बढ़ सकती है। किसी सरकारी दफ्तर में आपकी शिकायत हो सकती है। स्वास्थ्य भी उतार चढ़ाव दिखा रहा है। चार और पाँच तारीख को समय अच्छा आ जाएगा और आगे बढ़ने की उन्नति के रास्ते खुलते नजर आएंगे। आपके आगे भाग्य खड़ा होगा और भाग्य का चमत्कार देखिएगा।
घर में आपके घर में आपके आदरणीय व्यक्ति से मुलाकात हो, होगी। जीवन साथी को कोई गिफ्ट दे सकते हैं और छः और सात तारीख को आपके किए गए कार्यों का फल प्राप्त होगा। आप किसी के सामने झुकना पसंद नहीं करेंगे, हमेशा छाती चौड़ी करके बात करेंगे और काम की अधिकता की वजह से आप थोड़ा सा बिज़ी रहेंगे, इसलिए कई बार किसी को कोई बात कहनी है, कोई मैसेज देना है, वो देना भूल सकते हैं। एक मार्च की बात करें तो वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय सावधानी रखें, धन का निवेश सोच समझ कर करें, जीवन साथी से तालमेल बिठाए रखें, अनावश्यक वाद विवाद ना करें, प्रेम संबंधों में दिन ठीक रहेगा। बस ठीक है, ज़्यादा अच्छा नहीं है। और मार्च दो की बात करें तो आप थोड़ा सा उदास महसूस कर सकते हैं, काम में रुकावटें आएंगी और विद्या बच्चों की बहुत अच्छी रहेगी, धन का निवेश बहुत अच्छा रहेगा, जीवन साथी से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, आप वाद विवाद में हैं किसी तो लड़ाई झगड़े शांत हो सकते हैं। प्रेम संबंध में आज का दिन उतना ठीक नहीं है, आपकी कमर के निचले हिस्से या टांग में दर्द हो सकता है, लेकिन दिन फिर भी ठीक बैठे बैठेगा। लेकिन अगर आप योग प्राणायाम करेंगे, अपने दिमाग को उदासी से कहीं और डाइवर्ट करेंगे तो फिर दो तारीख भी अच्छी हो जाएगी। तीन मार्च 2023 की बात करें तो आज आपको सफलता मिलेगी, आपकी संतान उन्नतिशील होगी, विद्यार्थी पूरी एकाग्रता आत्मविश्वास से आगे बढ़ेंगे, जीवन साथी से आपके रिश्ते मधुर होंगे, प्रेमी प्रेमिका को मिलने का अवसर मिलेगा, सट्टेबाजी शेयर मार्केट में कुल पैसा उड़ा सकते हैं, छोटी बड़ी सफलता मिलेगी, ध्यान रखिएगा, सेहत खराब होगी और आप फिर भी मुस्कुराते मुस्कुराते शराब या सिगरेट पियेंगे और ये जानते हुए कि सेहत खराब है और ये सब चीज़ें पीना अच्छी बात नहीं है, तो ये सब पीते रहेंगे तो दिक्कत और बढ़ेगी। अभी से सुधर जाइए। चार मार्च की बात किया जाए तो यह दिन आपके लिए शुभ रहेगा और उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, उनका भाग्य का जो साथ है उनको मिलने वाला है, जीवन साथी से संबंध ठीक हैं और इसलिए आ, आ, वो कोई ऐसी वैसी बात नहीं चाहते हैं जिससे घर में लड़ाई हो। तो शांति शांति से अपना काम करके आप आज के दिन निकल जाएंगे। आपको घर वालों से या किसी पास पड़ोस से ज़्यादा तू तू मैं मैं करने की ज़रूरत नहीं है और पुरस्कार समाज में जो आप दे पाएंगे, आपसे कुछ लोग प्रभावित होंगे। आप साधन जुटाइए और अपनी मानसिक परेशानियों को कम करिए। पाँच मार्च की बात की जाए तो आप किसी धार्मिक गतिविधि में शामिल होंगे, बच्चों के साथ और सहयोग से प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। हो सकता है कि आपकी पढ़ाई लिखाई थोड़ी सी संतोषजनक हो। आज के दिन प्रेम संबंध में सौभाग्य होगा, जीवन साथी के प्रति कड़ा लगाव होगा और स्वास्थ्य सामान्य होगा होगा। व्यापारियों का नया व्यवसाय शुरू करने का एक अच्छा दिन है। बात करते हैं छः मार्च की। आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, चिंताएं बढ़ेंगी, आप, आपके पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, ऐसे महत्वपूर्ण लोगों के स्वास्थ्य में सुधार होगा जो बीमार हैं या बुजुर्ग हैं। विद्यार्थियों का अध्ययन कार्य ठीक चलेगा। आप अपने जीवन साथी के नाम पर संपत्ति पा सकते हैं और जीवन साथी का आनंद पा सकते हैं। बात करते हैं सात मार्च की। सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारी को निश्चित रूप से अनेक लाभ होंगे और यह समय सट्टेबाजी शेयर मार्केट के लिए शुभ है। आप आत्मनिर्भर होंगे तो आप बहुत अच्छे अच्छे निर्णय ले पाएंगे सोच समझ कर। तो आप सभी लोगों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको ये साल जो है सेवेंटी परसेंट शुभ परिणाम दे रहा है, थर्टी परसेंट आपको मेहनत करनी होगी। तो आइए जानते हैं कब और कैसे करनी है मेहनत। हनुमान जी की कृपा आप पर बरसे कैसे, आइए जानते हैं कुछ उपाय। आपने पूरा राशिफल समझा, ध्यान से सुना, समझा। अब उपाय की बात आई। उपाय में हनुमान जी की उपासना करिए, क्योंकि हनुमान जी के पास ताकत है आपके सभी कष्टों को दूर करने की। भगवान शिव की उपासना करिए, क्योंकि भगवान शिव काल नहीं महाकाल है। अगर आपके ऊपर कोई परेशानी आने वाली होगी तो भगवान शिव उसको संभाल लेंगे। बाकी अपना कर्म अच्छे से करिए और अपने परिवार की सेवा करिए, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लीजिए और अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराइए। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे बेहतर नहीं हैं तो आप कुछ नहीं पा पाएंगे। तो अपने सितारों को बेहतर करिए, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए। देखिए, एक पेन होता है, पेन पेन के अंदर अगर रिफिल नहीं हो या पेन के अंदर अगर स्याही नहीं हो तो वो पेन कुछ नहीं लिख सकता। वैसे ही जब आपकी जन्म कुंडली में स्याही नहीं होगी, यानी कि ग्रहों में दम नहीं होगा, तब तक आप कुछ नहीं लिख सकते, कुछ नहीं पा सकते। तो खाली पेन जेब में रख कर दिखावा करना है तो एक अलग बात है, लेकिन अगर कुछ लिखना है तो उसके अंदर स्याही भी होनी चाहिए या रिफिल होनी चाहिए। और आपका जीवन बिना कुंडली दिखाए ऐसा है जैसे बिना स्याही का पेन। तो अगर कुछ लिखना चाहते हैं, दुनिया को कुछ देना चाहते हैं, अपने परिवार को कुछ देना चाहते हैं, खुद को कुछ देना चाहते हैं, तो अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं और सफलता पाएं। नमस्कार।